मित्रों, कई बार बहुत बुरा लगता है और ये सच्चाई भी है जिसको कुछ लोग शायद स्वीकारना नहीं चाहते हो, लेकिन आपने अपने आसपास भी देखा होगा। आज हम gaumata कहते हैं, लेकिन gaumata की जो हालत है हम अपने आसपास देखेंगे तो वो बद से बदतर होती जा रही है। उसके लिए कहीं न कहीं मेरा ऐसा मानना है कि हम लोगों की Hypocrisy, हम लोगों का पाखंड है, ढोंग है। एक तरफ हम gaumata कहते हैं, दूसरी तरफ हम कितने स्वार्थी हो जाते हैं। आ, उसका एक उदाहरण मैं आपके साथ आज शेयर करना चाहता हूँ। नमस्कार मित्रों, जय gaumata, और आप देख रहे हैं Go Bharat और मैं हूं आपका साथी भवानी सिंह। मित्रों, मेरे पास बहुत से लोगों के फ़ोन आते हैं और काफ़ी अलग-अलग स्टेट से आते हैं कि पूछते हैं कि हमें घर के लिए गाय चाहिए, और कहूँ तो इस प्रकार से वो कहते हैं कि हमें गौ सेवा के लिए गाय चाहिए। अच्छी बात है, गौ सेवा के लिए गाय चाहिए। तो तब मेरा एक सिंपल क्वेश्चन होता है और मैं आपसे भी एक प्रश्न करना चाहूँगा। अगर देखो, गौ सेवा अच्छी बात है, लेकिन गौ सेवा के नाम पर आपका स्वार्थ जुड़ा रहता है, फिर वो गौ सेवा नहीं रहती। आप फिर उसको गाय को गौ पालन करें और दूध ले अपने परिवार के लिए, कोई बुराई नहीं उसमें। मैं मैं खुद गाय का पालन करता हूँ तो वो मेरे लिए आ, मेरे परिवार को दूध मिलता है, अच्छा आ, जो दूध दही वगैरह मिल्क प्रोडक्ट मिल जाते हैं, तो इसलिए मैं रखता हूँ और मैं खिलाता भी हूँ। अगर मैं गौ सेवा कर रहा होता तो फिर मुझे गायें फिर बिना लोभ लालच के पालनी चाहिए थी। परिवार के लिए जो आप दूध वगैरह ले, उसमें कोई बुराई नहीं है, मैं ऐसा नहीं मानता, लेकिन फिर आप ढोंग करते हैं, आप दिखावा करते हैं कि मैं गौ सेवा कर रहा हूँ, वो गौ सेवा नहीं है। तो मेरा उनसे आ, कई बार फ़ोन के ऊपर बात हो जाती है, भाई आपको गौ सेवा ही करनी है तो फिर आप बछड़ा ले लीजिए। भाई जैसे कई लोग चलाते हैं ना कैंपेन, एडॉप्ट ए डॉग, एक कुत्ते को जो स्ट्रीट का डॉग है उसको आप गोद लीजिए, तो adopt a calf, male calf को आप क्यों नहीं एडॉप्ट कर पाते? भाई आपको गौ सेवा करनी है तो आप एक बछड़ा लीजिए। तो उनका सीधा सा बहाना होता है, नहीं नहीं बछड़ा घर में नहीं रख सकते हैं हम। अरे भाई जब गाय रख सकते तो रख सकते हो तो बछड़ा भी अगर आपके साथ शुरू से रहेगा तो वो एग्रेसिव नहीं होता है, यकीन मानिए। मैंने बुल रख रखे हैं, मैंने बछड़े भी पाले हैं, तो होगा नहीं। और अच्छी नस्ल का बछड़ा है तो goshala वाला भी ले जाते हैं, लोग भी ले जाते हैं, लेकिन हमारी गलतियों की वजह से वो मिक्स ब्रीड में आ जाता है या अच्छी उस लेवल का नहीं होता, जब बुल बनने के लायक नहीं हो, ब्रीडिंग के पर्पज़ से यूज नहीं किया जाए, तो क्या वैसे बछड़े हमें सड़कों पर छोड़ देने चाहिए?
तो अगर कोई गौ सेवा करना चाहता है तो उन बछड़ों की सेवा करे। तो मैं उनसे सीधा कहता हूँ फ़ोन पे अगर आपको गौ सेवा ही करनी है तो बछड़ा ले लीजिए, गाय ही क्यों? नहीं नहीं बछड़ा तो नहीं, हमें थोड़ा सा परिवार के लिए भी थोड़ा सा दूध हो जाए। तो फिर मैंने कहा ऐसे बोलो ना आप सीधा कि आपको दूध के लिए गाय चाहिए, गौ सेवा के लिए नहीं चाहिए। गौ सेवा फिर तो निस्वार्थ भाव से की जाती है, क्योंकि आप इसीलिए खिला रहे हो उसको कि आपको बदले में दूध मिल रहा है। तो ये हमारा एक पाखंड है, ढोंग है, मेरा ऐसा मानना है। तो हम इस चीज़ को स्वीकार नहीं करना चाहते हैं, ये अलग बात है। तो उसी वजह से आज गाय की हालत ख़राब हो रही है। और मुझे आज भी याद है, जब मैं अपने बचपन में याद करता हूँ, मेरे गांव की बात बताता हूँ मैं आपको, मैंने कभी सड़क पे घूमते हुए बछड़े या गायें नहीं देखी। गाय हालांकि हमारे यहाँ जैसे गायें सुबह दूध निकालने के बाद में छोड़ी जाती थी और गोचर भूमि में चरने जाती थी, अपने आप जाती थी, या फिर पूरे गाय गांव की गायें भी इकट्ठी कई बार जैसे जो चौमासा का मौसम होता है, मानसून का टाइम जो बारिश का, उस समय क्या कि एक आदमी रखा जाता था गांव की तरफ से, उसको हर घर से पैसे दिए जाते थे और वो चरा के लेकर आ जाता था। और बाकी महीनों में जैसे खेत वगैरह खाली रहते थे तो कोई नुकसान का भी डर नहीं रहता था, तो अपने आप जाती थी और अपना आप आती थी। तो कहीं पे भी मैंने नुकसान होते हुए खेतों में नहीं देखा कि गायों की वजह से या बछड़ों की या बुल्स की वजह से। और कहूँ तो हमारे इधर हमारे गांव में और आसपास के गांव में भी देखा, जो अपने अपने जो बुल रखते थे गांव वाले, मतलब पूरे गांव का एक बुल रखा जाता था और वो बूढ़ा होने पर आ, उसकी सेवा तो की जाती थी और नया बुल भी लेके खरीद के लाते थे ताकि वो पूरे गांव की गायें ब्रीड करें, अच्छी नस्ल आए। तो उसके लिए मुझे आज भी याद है, जो उस बुल के लिए जो आदमी गांव में से कोई रखा जाता था, तो गांव में से कुछ लोग तो जैसे पैसा दे देते जिनके पास चारा या वो नहीं होता था, तो ज़्यादातर किसान परिवार होने की वजह से क्या होता था, हर घर से चारे के जो पूड़े होते हैं, जो जिनको अपन चारे चारे के जो बंडल होते थे, तो एक निश्चित मात्रा में हर घर से चारा ले लिया जाता था। और आ, हर अमावस या पूर्णिमा के दिन जो गेहूं वगैरह या जौ वगैरह बांटे के लिए इकट्ठा किया जाता था, वो उसके पूरे महीने भर चलता रहता था। गुड़ वगैरह है तो वो इकट्ठा किया जाता था। जो आदमी रखा हुआ था उसकी तनख्वाह भी उसमें से जो कुछ पैसे आते थे उसमें तनख्वाह भी हो जाती थी और वो उसकी सेवा करता था। निश्चित टाइम पे वो भली बुल पूरे गांव में इधर उधर घूमता था, गाय की गायों को ब्रीड करता था, वो एक ही होता था, कोई मिक्स ब्रीड वगैरह का नहीं, अच्छे नस्ल का नंदी होता था। फिर क्या होता कि एक तो जो आने वाली जो प्रोजनी है गायों की जो संतति है वो अच्छे आती थी, और अगर बछड़े भी हो जाते थे तो इस गांव से दूसरे गांव वाले उस बछड़े को अच्छी नस्ल का आता था तो वो ले जाते थे, मांग के ले जाते, इवन पैसे दे के भी गांव से पैसे इकट्ठे करके भी बुल खरीदा गया और अच्छी कीमत में। उस समय जिस प्रकार का ज़माना था, जिस प्रकार की कीमतें थी, तो अच्छी कीमत में। और आज हालत ये हो गई है कि हमारी पाखंड और लालच की वजह से जो नर बछड़ों की तो मतलब बिल्कुल ही वैल्यू ख़त्म हो गई। ठीक है, कुछ अगर अच्छी नस्ल वाले हैं तो उनकी तो वैल्यू फिर भी है, आ, तो वो तो चलो अच्छी जगह पे चले जाते हैं, लेकिन हम गौ सेवा का सिर्फ पाखंड और दिखावा और ढोंग करके हम कहीं न कहीं हमारी जो ये gaumata रूपी जो देसी नस्लें हैं उनको हम नष्ट करने पर तुले हुए हैं। मेरी शिकायत उन लोगों से है स्पेशली, भाई आप अगर गाय पालते हो तो अच्छी बात है, लेकिन आप सिर्फ ही ऐसे मत कहो कि गौ सेवा, गौ सेवा नहीं, वो आपका स्वार्थ जुड़ा। मैं मैं खुद अपने आप कहता हूँ, मेरे को गायें दूध दे रही है इसलिए रख रहा हूँ, उसी भाई मेरे को कुछ फ़ायदा होगा तभी तो मैं रख पाऊँगा, इकोनॉमिकली सस्टेन कर पाऊँगा, नहीं तो कितने लंबे समय तक घर की जेब से खिलाता रहूँगा। और ठीक है, एक दो अगर परिवार के लिए है तो फिर वो तो कोई उसमें नफ़ा नुकसान नहीं देखा जाता, लेकिन अगर आप दूध के लिए, क्योंकि आपको लगता है कि भाई बाहर से दूध आप महंगा खरीद नहीं पा रहे हैं या फिर प्योरिटी नहीं मिल रही है उस वजह से, तो गौ सेवा करनी है तो मेरे हिसाब से हमें adopt a male calf campaign चलाना पड़ेगा। तो इसमें जो कोई भी ऐसे अच्छे किसान है या लोग हैं तो मेरी उनसे आग्रह रहेगा कि आप लोग कम से कम नहीं तो एक अच्छी जो भी नस्ल की gaumata रखते हैं तो उसका आप एक बछड़ा ज़रूर रखें, या अपने गांव में एक कैंपेन चलाए कि पुराने जो समय में जो सिस्टम था वैसा का वैसा नंदी ज़रूर लाए। तो हमें आने वाले समय में क्या होता है कि जो अच्छे नस्ल के नंदी है वही मिलेंगे, और जो हमारी गलतियों की वजह से जो मिक्स ब्रीड वगैरह आएंगे तो उनके हम अलग से प्रबंध करके goshala ओं वगैरह में रहेंगे तो सड़कों पर कम से कम नज़र नहीं आएंगे। तो मेरे हिसाब से हमें गौ सेवा रियल करनी है तो उस प्रकार से करें, बाकी ढोंग तो हम करते ही आ रहे हैं। धन्यवाद मित्रों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए, मेरे काम को सपोर्ट कीजिए, जो नए व्यूअर्स है चैनल को सब्सक्राइब करें, और आपके क्षेत्र में क्या हालात है और आपके इस बारे में क्या विचार है ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए। जय गौ माता।